तो सबसे पहले हम यह जो Amazon की website हमने इसका clone बना रखा है इसका थोड़ा सा understanding कर लेते हैं कि इसका जो navigation है वो किस तरह से बना हुआ है अब जो इसका navigation है basically इसके अंदर एक तो यह पूरा navigation है ठीक है इस navigation के अंदर यह एक block है यानि कि पहला block यह इसका दूसरा block है यह इसका तीसरा block है यह इसका चोथा block है यह इसका पांचवा और यह इसका छटा block है यानि कि एक div element के अंदर छे div है मुझूद सही है अब छे div को हमने कैसे arrange करना है यही आपको सिखाना का मकसद है यानि के आपको यह आना चाहिए कि जब इस तरह के navigation आप देखें तो उसको खुछ से code करके बना लें अच्छा अब यह experience जब आप कर लेंगे तो फिर आपको इचीज समझ में आ जाएगी ठीक है तो सबसे पहले हम आपको तो यह जो हमारी फाइल है इसका नाम है index.html यानि कि यह जो हमारे सामने खुली वी है इसका नाम है index.html इस index.html फाइल में यह इसका navigation है और इस navigation पे क्लिक करके मुपर जाते हैं तो यह basic html का code हम यहां लगा देंगे और यह हमारी css की फाइल style.css और style.css को हमने यहां पे link कर रहा है तो फिर यह किस चीज़ को हमने link कर रहा है basically यह एक website है font awesome.com उसका हमने cdn लिया हुआ है ठीक है? क्या लिया हुआ है? cdn तो cdn क्या होता है कि यह इसको इसके server से connect करता है originally, ठीक है ना? मतलब इसके server से केसे connect करेगा? तो इसके server से connect करेगा और server से इसको किस तरह से connect करेगा? कि आपने इसको copy करना होता है यानि कि आप internet पर जाएंगे और पहले आपके पास internet connect होना चाहिए और जो internet connected है उसमें जाके इसके cdn से connect करना है तो यहाँ पर cdn से connect करने के लिए यहाँ पर हम आ गए इस पर और यहाँ पर आप google पर जाके लिखेंगे google और यहाँ पर cdn.font.assum यह website है ठीक है इस पर चले जाएंगे और इस website से यह cdn आपको मिल जाएगा कोई भी इसमें से यहाँ से click करके copy कर ले और copy करके अपने इधर पेस्ट कर लें ताकि जो icon हम use करने वाले हैं उससे यह easily connect हो जाए